कि उसका करियर को बनाने के लिए और बचाने के लिए उसको सौ गुना जादा मेहनत करनी पड़ती है और अगर आप वो हो जिसका इंडस्ट्री में कोई माई बाप नहीं है अपने बलबूते पे लड़की आई है मिस इंडिया कॉंटेस्ट जीत के मैंने अपना मुकाम हासिल किया जिसके वज़े से मुझे बॉलीवड में चांस मिला इतना कुछ करकर आके मैंने एक छोटा सा अपना करियर तयार किया था सूपरस्टार भी बनी नहीं थी ऐसा नहीं कि बहुत हाई लेवल पर खेल रही हूं एक मध्यम बर्ग था मेरा बॉलीवड में की काम आ जाता था साल की दो-तीन फिल्में आ जाती थी एक आद आइटम सॉंग कर लिये तो इंकम मेंधी सप्लिमेंट हो जाती थी फिल्म में अप्नी इंकम नहीं होती थी नहीं देते भूझेहं लिया तो मैंने भूबतल भी थी आइटम सॉंग कर लेती हूं आइटम सॉंग देंगे बिस तो जो फिल्मों से नहीं कमा का रही हूं बाकिशों बग्रा कर के कमा लूंगी घर बनाया मैंने अपना फूचर मुझे स्टार, मेगा स्टार, पराना धिमकाना मैंने कभी सोचा ही नहीं था, बस इतनी छोटी सी मेरी जुंदगी थी, पांच-छे साल काम करूंगी, इतना पैसा जुगाड करूंगी, कि मेरी लाइफ आगे की सेट हो जाए, प्यार हो जाएगा, शादी हो जाएगी, बच्चे हो ज इतनी गंदी गंदी बाते, क्यों अपने गुनाह को चुपाने के लिए, और उस वक्त जब मैं उनको मना कर रही थी, कि नहीं ये गलत है, आपका यहाँ पर होना नहीं है, तो उनको इगो में हट हो रहा था, कि ये क्या लड़की है, हमको मना कर रही है, ये इगो अहंकार ह है, तो आज भसो केस में, तुमारे आंकार के लिए तुमको लगा कि तुम किसी लड़की का करियर खराब कर दोगे, तुम किसी लड़की की जिंदगी खराब कर दोगे, उसके बार में उल्टा सिधा बोल के, उसके सारे जो सोत्र है, इंकम के, वो बंद कर दोगे, तुमने इंडिया में एविदेन्स आई, जो विटनेस है मीडिया में आके उनोंने सब कुछ बोला, अपना पक्ष रखा, आपके सेट पे गुंडे आके आपकी हिरोईन की गाड़ी तोड रहे हैं, आप ही के सेट पे, और उसके कंप्लेंट करना है। अपने के बाद, ये टू प्लस टू फोर नहीं होता, कि हिरोईन ने कंप्लेंट करी कि उसको तकलीफ हो रही है, फिर शूटिंग रुप गई, फिर मीडिया वाले आ गए, फिर वहां से निकल रही है, और काड़ी गुंडों ने आके, टू प्लस टू फोर करना सो सब को आता ह प्लस टू प्लस टू को करना, उनका तो काम ही है, इंवेस्टिगेट करके, मैटर की तह़ तक पहुचना, लेकिन नहीं न, आब उनके पास करोर रुपे हैं, और मेरे पास तो है नहीं करोर रुपे, क्योंकि अगर मुझे मुझे मौका दिया गया होता, काम करने का तो मेरे पास करॉर रुपए होते हैं न आज मैं है भी मेरे पास करॉर रुपए होते है तो मुझे शाहिद जस्टिस मिलती कि साहिद हिज़त मिलेगी. तो है उनके पास पैसे और पैसे कहां से है? नाम foundation गरीब farmers के नाम पे करोडो करोर रुपए लेती हैं, corporates से. यह जो Nana Pataker का नाम foundation है. यह जो इमेज उसों बना के रखेंगे कि मैं तो बहुत गरीब हूँ, मैं तो एक घर में रहता हूँ, यह धकोसला है, जूट है यह मैं, दुनिया को दिखाने के लिए है कि हम कितने विनम रहे, कि कुछ नहीं है, धकोसला है, आप लोगों को उल्लू बनाना सबसे आसान काम है सफेध कुर्ता पेहने हैं मंदिर के सामने हाथ जोके कडे हो जा संत बन लिए तुम जाके देख़े हो तो क्यों पैसा कर रहा है उसके नाम पाने सेONA वा गया। कुछ महीने पहले मैंने सुना हाँ, फलड विक्टिम्स के 500 घर बन रहे, तुमने जा के चेक किया? कुछ ने जा के चेक चेक किया? एक गुगली मारता है नाना पाटे का और तुम लोग वी बिलिव भी करते हो, हाँ? कि मैं कल बोलूंगी मैं टिंबक्तू की महारानी हूँ, मानो बोड़ो October मेंने भी accelerate मेहल बनवाया है, इसने बांच सो बढ़न ऑनवाया है ना यहाए, मैंने ब्रह्मान में पांच सो ऐलियन्ज के लिए गर बनवाया है मानोगे तुम लोग नहीं, किसने जाके देखा, 500 घर बनाया है, लेकिन 500 घर के लिए फंड तो कलेक्ट किया है, पर शूर, NGO चलाने वालों की कोई छाट और जाक नहीं होती यहाँ पे, किसके नाम पे पैसा एट रहे हैं और कहां वो पैसा जा रहा है, बैंक अकाउंट चेक करके देखा है, कि वो पैसा सच में फार्मर्स पे जा रहा है कि नहीं, हमारे देश में जो फार्मर्स है, गरीब, इतने गरीब है कि उनको दो वक्ती रोटी रसीब नहीं होती, उनके 4-5 बच्चे, बड़ी फैमिलीज होती, इतना प्रेशर उन पे उप इंडिया के बाहर, मेरी बात अलग है, लेकिन मैक्सिमम जो अच्छी अच्छी पॉजिशन प्रेट हुए है, उनके लिए 2-4 हजार डॉलर कोई भी बड़ी बात नहीं है, डाल रहते हैं फांडेशन पे, क्यों अच्छा फलाना नाशनल अवार्ड विनर का फांडेशन है, जूट थोड़ी बोलेंगे, डाल देंगे, किसी ने चेकर करके देखा है, यह जो फंडिंग आ रही है, अब्रॉड से, इंडिया के बैंक्स पाँच-पाँच, 10-10, 20-20, 25-25 रुपया देते हैं, उनके वेबसाइट पे अगर आप जाके देखो नाम पांडेशन पे, इतने कमीने और इतने बेशरम हो चुके हैं, कि वेबसाइट पे भी अपडेट नहीं किया है, मतलब उनको पता है कि आरे भाईया, यहां पे फाउंडेशन कोलके बैठ जाओ, पैसा एठ हो, कुछ करने की ज़रत ने, कोई चानबीन भी नहीं करेगा, और यहां खिला पिला के सब कर रहा है, और करते क्या है, साल में एक बार एक प्रेस कॉंफरेंस करेंगे, जैसा कि हम कर रहे हैं, उस प्रेस कॉंफरेंस पे 200 विद्वाओं को बिलाएंगे, उन 200 विद्वाओं को 15-15,000 रुपे कैश देंगे, और 500 या 200 रुपे की साड़ी देंगे, और एक सोइंग मश और तुम कमा रहे हो करोडो रुपया और लाखो और सेंकडो की दाद में फार्मर सुसाइड कर रहे हैं और तुम क्या कर रहे हो साल में एक प्रेस कॉन्फरेंस जिसमें 200 विद्माओं की गले लगके तुम फोटो खीच रहे हो चूतिया बना के रखा है क्या मैं तो नहीं हू पर देश्वासियों को बना रहे हो हूं बट आएं इंटेलिजेंट इनफ पो अंडिस्टाइड वट इस गोईंगान करोडो बैंक एक एक टाइम पर जो बैंक पैसा डालती है नाम पांडेशन में पांच, दस, पच्छीस लाग CSRS scheme के बारे में पता है आप लोगो को, corporate social responsibility जिसमें 3% हर corporate को देना पड़ता है towards social causes वो पैसा आप government को deposit कर सकते हो या फिर वो पैसा आप individual NGO में डाल सकते हो and you can show the receipt to the government वो government ने उसकी facility रखी है कि आप हमको नहीं देखे, आप NGO को देखे, आप tax rebate आप ले सकते हो इस चीज़ का फाइदा उठाते हैं इस तरह के लोग गरीब farmers, गरीब farmers के नाम पे दिल, लोगों का दिल तो पगलता है, जो अच्छा कमाते है, जिश्वार ने जिसको दिया है, वो देता भी है मैंने भी बहुत किया है, बताया कभी किसी को मेरे दिनों में जब मैं फिल्में, आइटेम सॉंग जो काम करती थी, हालां कि दूसरी ही लोगा के में बहुत कम कमाती थी, लेकिन मेरे हाथ हमेशा कुले रहते थे, मैंने भी किया है, लेकिन कभी किसको बताया नहीं, जो करते हैं न, वो इतना धक्वसला नहीं करते हैं, हाँ, कभी कबाद इसको थोड़ा बहुत PR करना पड़ता है, विकोज उनकी वज़े से बाकी funding आती है, लेकिन ये वो बावला नहीं है, ये इसके खाते में जा रहा है, इसको देखते दूसरे celebrities इसके खाते में डालते हैं, इसके NGO में डालते हैं, लेकिन काम के नाम पे आपने सिर्फ press conferences देखें हैं इसको, press conference में गरीब बिद्वा को गले लगा के फोटो खीचते हुए, उस गर किसी को भी खरीच सकते हैं